दोस्तों रिएक्ट की सीरीज में हम लोगों ने class component बना लिया था, ठीक है। class component का ये एग्जांपल है। अब इसमें हम लोगों ने क्या किया था कि एक class component के थ्रू हम लोगों ने हेलो यूजर h1 के अंदर प्रिंट करवाया था और ये सिंगल कंपोनेंट था। इस कोड को अगर मैं रन करूंगा, मैंने ओपन विथ लाइव सर्वर किया तो इसका जो आउटपुट है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर h1 के अंदर हेलो यूजर आएगा, ठीक है। अब इसमें क्या हो रहा है, इसमें हम लोगों ने जितनी भी जेएस थी, यानी कि ये ऊपर जो हेड सेक्शन था HTML और CSS जो है वो हम लोगों ने एक ही एक ही फाइल के अंदर लिखा था। अब हम जो एग्जांपल करने के लिए जा रहे हैं इसमें हम लोग इस कोड को और इम्प्रूव करेंगे और जेएस फाइल को हम लोग अलग कर देंगे और सीएसएस फाइल को हम लोग अलग कर देंगे और फिर हम लोग उसमें दो कंपोनेंट एंटर करेंगे, क्योंकि रिएक्ट ये कहती है कि जितने कंपोनेंट आप बनाओगे उतनी जेएस फाइल आपको बनानी पड़ेगी। तो जितने कंपोनेंट बनेंगे उतनी जेएस फाइल बनेगी और आपस में जेएस फाइल में डेटा भी ट्रांसफर होगा। तो ये जो डेटा ट्रांसफर होगा वो कैसे होगा, और एक से ज्यादा जेएस फाइल जब हम लोग बनाते हैं तो उस जेएस फाइल को हम लोग किस तरीके से आ, मतलब एक एक जेएस फाइल को दूसरी जेएस फाइल से किस तरीके से हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले जो एग्जाम्पल हम लोगों ने बना रखा ना, इस एग्जाम्पल से हम लोग सीएसएस फाइल को अलग करते हैं और सॉरी सीएसएस और एचटीएमएल को अलग करते हैं। सीएसएस तो अभी है ही नहीं, तो हम लोग जावास्क्रिप्ट को और एचटीएमएल को अलग अलग करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक और फोल्डर यहाँ पे बना लेता हूँ। ये फोल्डर है, इसके अंदर मैं एक फोल्डर और बनाता हूँ और इसमें मैं लिखता हूँ एग्जाम्पल टू, ठीक है। एग्जाम्पल टू के अंदर हमको एक फाइल बनानी है, तो मैंने बना ली यहाँ पर index dot H T M L file एक बना ली और index dot H T M L file है और ये हमारा कंपोनेंट है। तो यहाँ पर मेरे को एक फाइल और बनानी पड़ेगी जिसको मैं बोलता हूँ app dot J S, क्योंकि अब हम क्या करेंगे कि इसमें HTML अलग रहेगा और CSS अलग रहेगा। तो मैंने यहाँ पर एक फाइल और बना ली जिसको मैंने app dot J S बोल दिया, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल टू हो गया, ये एग्जाम्पल बनता। अब इसी कोड को, ये जो कोड हमने बनाया था इसी कोड को हम लोग एग्जाम्पल टू में शिफ्ट करेंगे, लेकिन इसमें जेएस अलग होगी और सीएसएस अलग होगी। तो ये app dot js है। आप मानते हो कि ये जो स्क्रिप्ट के अंदर जितना कोड मैंने लिखा है, यानी कि यहां से लेके इतना सारा, इतना कोड और ये जावास्क्रिप्ट कोड, ये पूरा कोड मेरे को शिफ्ट करना होगा। तो मैं इस कोड को कॉपी करता हूं और यहां पर मैं चलता हूं एक एग्जाम्पल टू के अंदर और app dot js के अंदर जाके इसको मैं सेव कर देता हूँ पेस्ट करके। तो ये तो बन गई app.js। अब बनानी है index.html। तो index.html जो बनानी है फाइल, उसमें यहां से जो है वो मेरे को, ये पुराना एग्जाम्पल था मेरा, है ना, इसमें से मेरे को हेड टैग, यानी कि इसमें से मैं पूरा टैग, पूरा कोड कॉपी कर लेता हूँ और स्क्रिप्ट टैग इसमें से मैं हटा दूंगा। तो मैं इंडेक्स डॉट इसमें गया, इंडेक्स डॉट एच टी एम एल में गया, और यहाँ पर मेरे को पूरा कोड, यानी कि जो स्क्रिप्ट टैग है ये इसकी जरूरत अब मुझे नहीं है स्क्रिप्ट टैग की, तो मैं इस स्क्रिप्ट टैग को हटा देता हूँ। तो मैं इस स्क्रिप्ट टैग को मैंने यहाँ से हटा दिया, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, देखिए अब ये इसमें सिर्फ मेरा एच टी एम एल कोड बचा हुआ है और जेएस फाइल जो है वो मेरी अलग हो गई है इस एग्जांपल के हिसाब से, लेकिन मेरे को इस app.js फाइल को इंक्लूड करना होगा। तो मैं इस app.js फाइल को index.html फाइल में इंक्लूड करूंगा। तो मैंने रूट के अंदर जाकर यहाँ पर लिखा मैंने स्क्रिप्ट और src, src में मैंने लिख दिया app.js, लेकिन ये फाइल जो है वो किस टाइप की फाइल है, बेवल की, क्योंकि बेवल से कंपाइल होगी ना, तो मेरे को देना पड़ेगा टाइप इज इक्वल टू, और टाइप इज इक्वल टू मैंने यहाँ पर दिया टेक्स्ट और टेक्स्ट बेबल, ये मैंने type is equal to text babel दे दिया। तो ये इंडेक्स डॉट एच टी एम एल। अब इस प्रोग्राम को मैं रन करता हूँ, यहाँ पर मैं एक थोड़ा सा चेंज करता हूँ कंपोनेंट के अंदर, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एग्जाम्पल टू, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया एग्जाम्पल टू। तो अब एग्जाम्पल टू हमने यहाँ पे लिख दिया। अब इस कोड को मैं रन करता हूँ, इस प्रोग्राम को मैं रन करता हूँ। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं जाके इस प्रोग्राम को जो है हम लोग इंडेक्स डॉट एच टी एम एल में जाके और यहाँ पर इसको ओपन विथ लाइव सर्वर करता हूँ, तो कंपोनेंट रन हो जाएगा। कंपोनेंट रन हो गया और एग्जाम्पल टू यहाँ पर लिखा हुआ आ गया। यानी कि हम लोगों ने इस एग्जाम्पल में क्या किया है कि जो स्क्रिप्ट फाइल थी उसको अलग किया है और जो एचटीएमएल था उसको अलग किया। अब हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि हम एक से ज्यादा कंपोनेंट बनाएंगे। अभी हम लोगों ने यहाँ पर ये मेन फाइल बनाई है, ठीक है, और मेन फाइल के अंदर सिंपल हमने ये मैसेज प्रिंट किया। अब इस मैसेज को हम लोग एक कंपोनेंट के थ्रू लेके आएंगे और एक से ज्यादा कंपोनेंट हम लोग पेज के ऊपर बनाएंगे। तो जब एक से ज्यादा कंपोनेंट बनेंगे तो एक से ज्यादा फाइलें भी बनेगी, और एक से ज्यादा फाइलें बनेगी तो उन एक से ज्यादा फाइलों को मेरे को यहाँ पर इंक्लूड भी करना पड़ेगा और उनका सीक्वेंस भी हमको ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये सारा काम हम लोग करेंगे, लेकिन ये सारा काम हम लोग इसके थ्रू कर रहे हैं, किसके थ्रू, सीडीएन के थ्रू कर रहे हैं। जब हम लोग रिएक्ट क्रिएट ऐप यूज करेंगे तो ये सारा काम रिएक्ट हमको करके देगी, तो हमारा जो कोड है वो थोड़ा इजी हो जाएगा, लेकिन अंडरस्टैंडिंग के लिए हम लोगों ने सीडीएन से किया। अब मैं क्या करूंगा कि इसी एग्जाम्पल में और कंपोनेंट ऐड करूंगा, तो हम लोग देखेंगे एग्जाम्पल नंबर थ्री जब हम बनाएंगे तो उसमें हम लोग कंपोनेंट को अलग कर देंगे। कंपोनेंट मतलब कंपोनेंट एक से ज्यादा कंपोनेंट को हम लोग उसमें यूज करेंगे।